ओम शांतिंग ओम शांतिंग ओम शांतिंग हम सभी तपस्याथ अब नियाकारी स्थिती में स्थित हो जाएं हमारी तपस्या का अन्तिन परिणाम है ही कि हम ये राकार हो जाएं इसके लिए हमें चलते फिरते ये अध्यास करना होगा कि मैं ये देह नहीं हूँ मैं तो चेतन में आत्मा चमकती हुई जोती मास्टर्यन सोधिये पवितरता का सोधिये हूँ मैंने तो इस देह में अवतार लिया है इससे हमारा चित चांत रहेगा और व्यत्संकल्पों से हम सुरक्षित रहेंगे तो कि यत्संकल्पी आत्मा को, मन को, उद्धी को, बेन को बहुत दित नुक्सान पहुँचा रहे हैं इसके अरावा कर्म हम करें या कुछ भी खाये दिये हमें यद्ध्यास करते चलना है मैं फरिष्टा हूँ मैं तो उपर से फरिष्टा अवतरिथ हुआ हूँ मैं तो प्रकास के शरीर में हूँ कभी अपने वो उपर देखें कभी इस देहे में प्रवेश करते हुए मैसूस करें फरिष्टे का काम सभी को सकास देना ही है क्योंकि हम उपर से आए हैं एक माहान कारिये के लिए कि हमें सब को सकास देना है सहयोग देना है हमारा दूसरों को वाइब्रेशन्स देना सबसे बड़ा सहयोग है बतले में हम कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हमारा काम केवल देना है संता और किवायु मंदल को पवित्र करना है मनुस्यात्माओं के दुख हरने है हमें सहयोग देते रहना है तो चलते फिर तेज पानी पी रहे हैं मैं पवित्रता का फरिष्टा हूँ खाते हुए दस वार याद कर ले मैं पवित्रता का फरिष्टा हूँ एक साथ दस बार में, पूरे खाने के समय दस बार याद कर लें, सोने से पहले दस बार याद कर लें, बाइस चलाएं शुरू करें, दो बार याद करें, जिसमीच में भी याद करें, और मुझसे चारों और पतास है रहा है, इससे हमारी बुद्धी देधारियों में कभी नह जाएगी, हमारी दरस्ती आत्मिक हो जाएगी, और हम एक महान स्पिच्वल एनर्जी से स्वैम को भरपूर करेंगे, आत्मिक दरस्ती होने से हम संसार को सकास देते हैं, हमारी केने चारों और फैलने लगती हैं, तो हम सभी कर्म करते हुए ऐसा स्प्रेश करें, कि मानो हम इस दुनिया में हैं ही नहीं, हम तो साक्षी दरस्ता हैं, जैसे फरिष्टा उपर से आया है, और इस संसार को रेख रहा है, कैसी स्थिती है यहां की, कैसी मनुस है यहां के, कैसे आतुरी सम्पदा चारों और बढ़ गई है कैसे मनुस में वातनाएं विक्राल रूप से जागरित हो गई है इन्हें साक्सी हो कर देखें क्यों हो गई? क्यों ऐसा लोग कर रहे? ये क्यों नहीं? साक्सी द्रश्टा माना क्यों के क्वेस्चन से सदा मोक्त देखने वाले न कि उसके चिंता करने वाले चिंतन की भी जवरत नहीं है तो कि जो कुछ हो रहा है वही कल्युक के अंत में होना है उसमें चेंज नहीं किया जा सकता चेंज करने वाले तो हम हैं बाबा है जो अब इस युक को ही बदल देंगे तो आज सारा दिन हम अपने को प्रकास की देहे में और मैं आत्मा प्रकास मान मस्तक्च बीच चमकती जोती हूं ऐसा मैं फरिष्टा हूं और मेरे अंग-ंग से प्रकास सहल रहा है ये बहुत अच्छा अभ्यास करेंगे और कभी अभ्यास करेंगे साक्सी होकर सभी आत्माओं को मनुस्यों को इस कल्यूगी संसार को होने वाली घटनाओं को देखेंगे और महसुस करेंगे मेरे मस्तक से हमें एक तरफ खड़े हैं हमारे मस्तक से प्रकास की किरने निकस कर सारे संसार पर पढ़ रही हैं इससे बहुत सुख दनवूती होगे तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम चान्ति